भगवान बुद्ध का जब पाटली पूत्र में सुभागमन हुआ तो हर व्यक्ति अपने अपनी संपत्तिक इस्थिति के अनुसार उन्हें उपहार देने की योजना बनाने लगा राजा बिम्बिसार ने भी कीम्ती हीरे मोती और रत्न उन्हें पेस किये बुद्ध देव ने सबको एक हाथ से सहर सुविकार किया इसके बाद मंत्रियों सेठों साहुकारों ने अपने अपने उपहार उन्हें अरपित किये और बुद्ध देव ने उन सब को एक हाथ से स्विकार कर लिया इतने में एक बुरी माता लाठी टेकते हुए वहाँ आई बुद्ध देव को परनाम कर बोली भगवन जिस समय आपके आने का समाचार मुझे मिला उस समय मैं यह हनार खा रही थी मेरे पास कोई दूसरी चीज ना होने के कारण मैं इस अधखाय फल को ही ले आई हूँ यदि आप मेरी इस तुछ बेट को सुईकार करें तो मैं अहो भाग्य समझूंगी भगवान बुद्ध ने दोनों हाथ सामने कर वह फल गरहन किया राजा बिमिसार ने जब यह देखा तो उन्होंने बुद्ध देव से कहा भगवन छमा करें एक प्रस्न पूछना चाहता हूँ हम सबने आपको कीमती और बरे-बरे उपहार दिये जिन्हें आपने एक हाथ से गरहन किया लेकिन इस विरिद महला द्वारा दिये गए छोटे और जूटे फल को आपने दोनों हाथों से गरहन किया ऐसा क्यों यह सुनकर बुद्ध देव, मुस्कुराय और बोले राजन आप सबने अवस्य बहुमुले उपहार दिये हैं किन्तु यह सब आपकी संपत्ति का दस्वा हिस्सा भी नहीं है आपने यहदान गरिबों की भलाई के लिए नहीं किया है इसलिए आपका यहदान सात्विक दान की इसरेनी मिन नहीं आ सकता इसके विपरीत इस बुड़ी महला ने अपने मुह का कौर ही मुझे दे डाला है भले ही यह निर्धन है लेकिन इसे संपत्ति की कोई लालसर नहीं है यही कारण है कि इसका दान मैंने खुले हिर्दे से दोनों हाथों से स्विकार कर लिया